बहुजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें Ambedkarite People's Voice और बेल आइकन दबाएं।
फ्रेंड्स, मैं Noratram Loroli, आप देखना शुरू कर चुके हैं Ambedkarite People's Voice. आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती जी आगामी विधानसभा चुनाव के अंदर किस तरीके से क्या रणनीति के साथ मैदान में उतरने वाली है, अभी तक किसी भी प्रकार का कोई भी जानकारी पार्टी की तरफ से नहीं मिल पा रही है। आखिर कब पार्टी आपको एक बड़े कार्यक्रम के तौर पर जनसभा जनसंपर्क है वो करेगी, हालांकि पार्टी ने ये जानकारी नहीं दी। पिछले दिनों पत्रकारों ने भी सवाल कहा तो क्या कि जो मान्यवर साहब कांशीराम जी की जयंती है उसके ऊपर वो कार्यक्रम का किया गया था और बड़ा कार्यक्रम था, हालांकि बहुत ही बड़ी रैली थी जिसमें बड़ी संख्या में आपको बता दें कि भीड़ भी पहुंची थी। अब खबर यह भी आ रही है कि मान्यवर साहब कांशीराम जी की जो पुण्यतिथि है 6 दिसंबर को, उस दिन भी लखनऊ के अंबेडकर पार्क में एक बड़ी रैली या कार्यक्रम बीएसपी की सुप्रीमो मायावती जी की तरफ से किया जा सकता है। हालांकि अभी तक पार्टी की तरफ से ये कोई आधिकारिक जानकारी नहीं मिली है, लेकिन आपको बता दें कि पार्टी की तरफ से जो प्रत्याशी घोषित किए गए हैं वो लगातार ये आह्वान कर रहे हैं कि छह दिसंबर को लखनऊ के जो अंबेडकर पार्क है वहां पर कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा, जो मान्यवर साहब कांशीराम बाबा साहब अंबेडकर के नाम पर निर्मित है। तो देखना दिलचस्प होगा कि पार्टी अगर इन छह दिसंबर को, हालांकि कार्यक्रम बीएसपी की तरफ से किया जाता है छह दिसंबर को, हमेशा से किया जाता है, लेकिन इस बार कितना बड़ा होगा ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन जो भी हो, बहुजन समाज पार्टी की चाल क्या होगी, बसपा की रणनीति क्या होगी, इसको लेकर सभी राजनीतिक पार्टियों में हलचल है। सभी राजनीतिक पार्टियां जानना चाहती है कि आखिर बहुजन समाज पार्टी का वोट किधर और किस तरीके से जाएगा। दरअसल आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी सरकार बनाएगी नहीं बनाएगी ये तो एक तरीके से भविष्य के गर्भ में छुपा है, लेकिन बहुजन समाज पार्टी का जो कोर वोटर है वो बीएसपी के साथ आज भी खड़ा है, जो किसी भी पार्टी का हार और जीत का गणित पूरा पूरा बदल सकता है। इसलिए बहुजन समाज पार्टी को, रणनीति को, बहुजन समाज पार्टी की चाल को, आगामी भविष्य को लेकर सभी राजनीतिक पार्टियों में हलचल है। सभी राजनीतिक पार्टियां सोचती है कि आखिर कब और किस तरीके से उनकी पार्टियों को न्याय इंसाफ मिलेगा। दरअसल जो भी हो, उत्तर प्रदेश में 2022 के चुनाव है और बीएसपी की रणनीति पर खास नजरें सभी राजनीतिक दलों की बनी हुई है। मिलेंगे इस नए वीडियो में अपडेटों के साथ। अब तक आपसे लेते विदा। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।